अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Information YouTube channel पे। तो साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कतर के बारे में, और यदि कतर का आप लोगों ने अभी वीज़ा के लिए अप्लाई किया है, यानी आप लोगों ने वीज़ा के लिए अप्लाई किया है, आपका क्यूवीसी हो चुका है, तो आपका वीज़ा स्टेटस अभी क्या है, यानी उसे आप कैसे ट्रैक करोगे कि अंडर प्रोसेस है, रेडी टू प्रिंट है, या फिर वीज़ा आपका तैयार हुआ या नहीं हुआ है। मतलब दोस्तों सारी डिटेल इस वीडियो में आपको बताऊंगा और खुद से आप ऑनलाइन कैसे चेक कर पाओगे इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ आपको बताने वाला हूं। क्योंकि बहुत सारे भाई लोगों का भी ये कंप्लेन आ रहा है कि मेरा वीज़ा रिजेक्ट हो जा रहा है, खास तौर पे इंडियन वर्करों को ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम सुनने को मिल रही है। तो दोस्तों आप लोगों को किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी साइबर और साइबर ऑफिस वाले के पास जाना है, बस सिंपली आप मोबाइल पे ही अपने वीज़ा के स्टेटस को ट्रैक कर पाओगे कि आपका वीज़ा का काम कहाँ तक पहुँचा है, आपका वीज़ा रिजेक्ट हो चुका है या फिर आपका सिलेक्शन हो चुका है, वो सारी चीज़ें दोस्तों आप खुद से चेक कर पाओगे। तो चलिए मैं ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे, आप मोबाइल पे भी चेक कर सकते हो, लैपटॉप पे भी चेक कर सकते हो, कंप्यूटर पे भी चेक कर सकते हो। तो मैं मोबाइल पे ही आपको ले चलता हूँ क्योंकि अभी अधिकतर लोग अभी मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, तो मोबाइल पर मैं आपको चेक करना बताता हूँ।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। आपको भी मोबाइल को ओपन कर लेना है और आपको ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र। आपके मोबाइल पे क्रोम ब्राउज़र का एक एप्लीकेशन होगा, उसी ब्राउज़र को ओपन कीजिएगा क्योंकि कोई भी वेबसाइट उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से खुलता है। ये क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको गूगल में सिंपली सर्च करना है कतर एम ओ आई। जैसा कि आप देख सकते हो मैंने लिख के रखा है। तो कतर एम ओ आई आप जैसे सर्च करोगे तो आपके सामने एक पेज खुलेगा, जैसा कि आप देख सकते हो, जहां पे ऊपर में लिखा होगा M O I dot G O V dot Q A और नीचे होगा डार्क लाइन में और कैपिटल में M O I Qatar visa service. इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपके सामने ministry of interior of Qatar का ऑफिशियल ये पेज खुलकर आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। इसमें वैसे बहुत सारी चीज़ों को आप चेक कर सकते हो, पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि वीज़ा अप्रूवल को कैसे आप ट्रैक करोगे, यानी आपका वीज़ा कहाँ तक काम पहुँचा है वो आप कैसे चेक कर पाओगे। इस वीडियो में दोस्तों यही मैं बताने वाली मैं बात कर रहा था। तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा, जैसा कि आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन के बगल में वीज़ा इंक्वायरी है जो व्हाइट कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा, और उसके नीचे है वीज़ा अप्रूवल ट्रैकिंग। तो इस पर क्या करना है, आपको क्लिक करना है। जब इस पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने एक और पेज खुलकर आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं ये वीज़ा सर्विस का ये पेज है, तो वीज़ा अप्रूवल ट्रैकिंग। तो अब आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया जा रहा है। तो सबसे पहले अपना आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है। तो भाइयों आपका एक एप्लीकेशन नंबर दिया होगा वीज़ा में, आप चेक कीजिएगा, जैसा आपको मैं डब्बा दिख रहा है उसी टाइप में दोस्तों ये नंबर दिया होगा। तो एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद नीचे में आपको दोस्तों डालना है एप्लीकेशन डेट, यानी किस डेट में आपने ये वीज़ा के लिए अप्लाई किया था। उसके बाद क्यू आई डी स्पॉन्सर, ये अभी वहाँ पे आप डाल सकते हो। उसके बाद जो आपका कैप्चा होगा, जैसे कि मेरे यहाँ पे शो कर रहा है पाँच सौ चौवालीस, तो यहाँ पे मैं यह ये डालना होगा। हो सकता है जब आप खोलोगे तो आपको कोई और आ सकता है।
ये सब फिलअप करने के बाद आप सबमिट जब कर दोगे तो आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा कि आपका वीज़ा का स्टेटस क्या है, अंडर प्रोसेस है, रेडी टू प्रिंट है, वीज़ा रिजेक्ट हो चुका है, जो भी होगा वो आपके सामने खुलकर आ जाएगा। तो इस तरह से अपने वीज़ा को आप ट्रैक कर पाओगे कि अप्रूवल हुआ है या नहीं हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ साथियों ये आपको वीडियो समझ में आ गया होगा और आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।